नमस्कार, SHEELA ki Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो होली की हार्दिक शुभकामनाएँ आप सभी को। आज मैं लेकर आई हूँ आप सबके लिए Mawa gujiya की रेसिपी। तो होली तो आ ही गई है, तो ये इसके बिना तो होली अधूरी रहती है। तो गुजिया तो हर घर में बनता है, तो आज मैं भी बनाई हूँ। थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो गई थी तो इसलिए पहले से आपको रेसिपी नहीं दे पाई, इसके लिए सॉरी। और देखिए कितना अच्छा कलर आया है, आपको मैं तोड़ के भी दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी खस्ता बनी है और कुरकुरी भी है, ये देखिए। और देखिए मसाला भी खूब भरपूर भरा है मैंने, ये देखिए। तो होली पर आप भी बनाइएगा और अपने परिवार को और मेहमानों को खिलाइएगा और तारीफ़ पाइएगा। देखिए कलर भी आप देखिए कितना अच्छा आया है और ज़्यादा बबल्स भी नहीं आए हैं गुजिया में, ये देखिए। तो बहुत ही परफेक्ट गुजिया बनी है और एक तेल में जाने के बाद फटी भी नहीं है, देखिए कितनी अच्छी बनी है। तो वीडियो ज़रा से भी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए गुजिया में जो भी मसाले मैं डालूँगी वो इस प्रकार हैं। ये देखिए बादाम है, काजू है और किशमिश है, सब मैंने 50-50 ग्राम ली है। और ये है चिरौंजी दाना, तो इसको मैं थोड़ी सी ली हूँ, 20 ग्राम के लगभग। और ये है पोस्तो दाना। तो गाय गुजिया में ना इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, एक बार आप ट्राई ज़रूर करिएगा। पोस्तो दाना पहले मैं नहीं डालती थी, पर मेरी सास ने मुझे बताया कि पोस्तो दाना डालने से बहुत ही अच्छी गुजिया बनती है। और ये है देखिए मावा जो मैंने घर पे ही तैयार किया है। तो 2 लीटर दूध मैं जलाई थी, देखिए इतना निकला है, लगभग आधा किलो तो हो ही गया ही, आधा किलो से ज़्यादा ही होगा। ये देखिए। और पीस ये चीनी को मैंने पीस लिया है और साथ में हरी इलायची भी पीस ली हूँ। तो चलिए आप आटा तैयार करते हैं। ये देखिए एक परात ले लीजिए, कोई भी बड़ा बर्तन आप ले सकते हैं जिसमें आप आटा गूँथ सके। तो अब मैं गुजिया का डो लगाने जा रही हूँ। तो ये देखिए ये 1 कप, 2 कप, 3 कप, 4 कप। तो 4 कप आटा मैंने ले लिया है। आप चाहें किसी कटोरी से भी आप नाप सकते हैं। तो आटा लगभग, अ, 500 ग्राम होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। ये देखिए।
अब इसके मोयन के लिए मैं घी का इस्तेमाल करूँगी। तो घी ही डालिएगा गाय गुजिया में, क्योंकि घी से ना गाय खस्ता बनती है गुजिया। ये देखिए, और घी देखिए ज़्यादा मेल्ट भी नहीं है और ज़्यादा जमा हुआ भी नहीं है। ये देखिए इस तरह का घी आप ले लीजिएगा। तो जो मैं मलाई से घी निकालती हूँ वही घी है, घर का शुद्ध घी है। ये देखिए अब मैं आटे में अच्छे से इसे मिक्स करूँगी। इसे मोयन देना भी बोलते हैं। खूब अच्छे से इसे मिक्स करिएगा ताकि आटे में अच्छे से घी आपका मिक्स हो जाए। ये देखिए इस तरीके से मैदे में मिला लीजिए घी को। ये देखिए इस तरीके से आप हल्का सा बांध के देखेंगे ना तो पेड़े जैसे बन रहा है, तो समझ जाइए आपका मोयन तर्क अच्छे से बन गया है। अब मैं पानी से गूँथूँगी, नॉर्मल पानी है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालिएगा, ज़्यादा ना डालिएगा, नहीं तो आपका जो डो है गीला हो जाएगा, फिर गुजिया सही से बन नहीं पाएगी। तो इसका आटा थोड़ा सा सख्त ही लगाइएगा, लूज नहीं लगाइएगा। ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैं गूँथ रही हूँ। तो एक साथ ज़्यादा पानी मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा पानी डालिएगा। ये देखिए इस तरीके से आप आटा तैयार करके रख लें। गाइस बिल्कुल हलवाई जैसे मार्केट जैसे गुजिया बनी है और खाने में इतनी स्वादिष्ट है गाइस कि पूछिए मत। ये देखिए डो हमारा तैयार हो चुका है। ये देखिए इस तरीके का डो आप लगाइएगा, जैसे पूड़ी का लगाते हैं ना वैसे ही लगाइएगा, पूड़ी से भी थोड़ा सख्त ही लगाइएगा। ये देखिए एक नैपकिन को मैं भिगो कर ढक दे रही हूँ। इसे लगभग पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ दूँगी ताकि आटा हमारा सेट हो जाए। अब मैं जो फिलिंग के लिए जो मसाले मैं तैयार की हूँ उसे मैं भूनूँगी। तो सबसे पहले तो मैं एक देसी घी लूँगी एक चम्मच, और काजू, किशमिश और बादाम, इस सभी को मैंने बारीक काट लिया है। अब मैं घी में उसे भूनूँगी। ये देखिए तो किशमिश को तो बाद में भूनूँगी, पहले काजू बादाम को ही भून लूँगी। आप चाहें तो दरदरा पीस भी सकते हैं, लेकिन ना गुजिया में थोड़ा सा बारीक काटेंगे ना तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए हल्का ही भुनिएगा, बहुत ज़्यादा इसे जलाइएगा नहीं। ये देखिए इसे धीमी आंच पर भुनिएगा, क्योंकि कटा हुआ है ना, तेज़ आंच कर देंगे तो जल जाएगा आपका। साबुत होता है तो थोड़ा सा टाइम लगता है, पर इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए हल्के आंच पे ही भुनिएगा। ये देखिए हमारा जो मेवा है भुन गया है। अब मैं इसमें चिरौंजी डाला डालूँगी। तो चिरौंजी दाना बाद में ही डालिएगा, पहले मत डालिएगा, क्योंकि ये थोड़ा सा ना लाइट होती है तो जल्दी जल जाते हैं। अब देखिए इसमें पोस्तो दाना डाल के भून रही हूँ। आप चाहे इसे अलग से भी भून सकते हैं, लेकिन इसमें भून जाते हैं क्योंकि इसमें मिक्स हो जाएंगे तो सही रहेगा। ये देखिए इसके बाद ज़्यादा देर तक ना भुनिएगा, निकाल लीजिएगा। ये देखिए अब मैं निकाल ले रही हूँ ड्राई फ्रूट्स को। तो गाइस इस तरीके से गुजिया बनाएंगे ना गाइस, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। हमारे यहाँ यूपी में तो ऐसे ही बनता है।
ये देखिए मैं एक चम्मच और घी ले ली हूँ। अब मैं इसमें सूजी भूनूंगी। तो सूजी डालने से गाइस गुजिया जो है आपकी खस्ता बनती है और मुलायम नहीं पड़ेगी, टाइट रहेगी। तो सूजी ज़रूर डालिएगा थोड़ा सा। ये देखिए सूजी को भूनते हुए मुझे लगभग पाँच मिनट हो गए हैं और देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो हल्का सा गुलाबी बना जाए तो निकाल लीजिएगा, बहुत ज़्यादा जलाइएगा नहीं। और ये देखिए नारियल है, इसको मैंने घिस लिया था, ये गोला वाला नारियल है, तो इसका स्वाद गुजिया में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो मैं तो ऐसे ही डालती हूँ। वैसे डेसिकेटेड कोकोनट भी आप डाल सकते हैं, लेकिन उसका स्वाद आपको चेंज लगेगा। और उसमें साथ में मैंने किशमिश भी भून लिया था, तो उसमें घी डालने की ज़रूरत नहीं है, आप किशमिश को वैसे भी डाल सकते हैं। और ये देखिए मैं घर पे ही खोया बनाई थी, इसे मावा भी बोलते हैं। ये देखिए तो इसको भी हल्का सा गुलाबी आप भून लीजिए धीमी आंच पे, तेज़ आंच पे नहीं भूनिएगा, नहीं तो आपका जो मावा है वो जल जाएगा। तो घर का मावा तो गाय बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है गुजिया के लिए। मार्केट से भी आप ला सकते हैं, लेकिन जो बात घर के मावे में होती है वो मार्केट वाले में नहीं होती है। तो ये देखिए जो ड्राई फ्रूट्स है मैंने मावे में मिला दिया है, तो हल्का गर्म है। ये देखिए अब थोड़ा ठंडा हो गया है, तो अब मैं इसमें शुगर मिला रही हूँ, चीनी। इसके साथ मैंने इलायची को पीस लिया था, हरी इलायची को। ये देखिए तो वीडियो थोड़ा सा ना मैं फास्ट कर दी हूँ क्योंकि प्रोसेस बहुत लंबा होता है ना, तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, इसलिए मैंने थोड़ा सा फास्ट कर दिया है। ये देखिए आटा भी हमारा सेट हो गया है, आधा घंटा तो हो ही चुका था। ये देखिए तो इस तरीके से आप रोल बना लें और इस तरह से चाकू की सहायता से काट लें, तो आपको पेड़ा बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए इस पूड़ी के आकार का आप बेल लें। ये देखिए मैंने सारे बेल लिए हैं। अब मैं इसमें भरूंगी जो फिलिंग है। ये देखिए इस तरीके से, तो बहुत ज़्यादा भी ना भरिएगा, बहुत कम भी ना भरिएगा, बराबर से ही भरिएगा। ये देखिए इस तरीके से हाथों से पहले दबा लीजिए, तो इससे क्या होगा आपकी गुजिया जो है तेल में जाके फटेंगी नहीं। ये देखिए, पहले लोग डाल देते हैं, उसके बाद बनाते हैं तो तेल में जाने के बाद फट जाती है। ये देखिए, तो आपको मैं दिखाऊंगी, एक भी गुजिया फटेगी नहीं और ज़्यादा तेल भी नहीं पिएगी। ये देखिए, हाथ से आप इस तरीके से दबा देंगे ना तो आपकी गुजिया फटेगी नहीं। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, सांचे में रख कर ही मसाला भरते हैं और फिर दबा देते हैं, तो इससे क्या होता है, गुजिया जो है तेल में जाने के बाद फट जाती है और ठीक से बैठ नहीं पाता है। ये देखिए, तेल हमारा गर्म हो चुका है। आप चाहें तो घी में भी इसे फ्राई कर सकते हैं, तो मैं रिफाइंड ऑयल में फ्राई कर रही हूँ। ये देखिए, तो मीडियम फ्लेम पर ही तलिएगा इसे, हाई फ्लेम पर नहीं तलिएगा, नहीं तो गुजिया आपकी जल जाएगी। ये देखिए, वैसे तलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है गाइस, बनाने में ही ज़्यादा टाइम लगता है, तलने में तो बहुत जल्दी जल्दी हो जाता है। ये देखिए गाइस, मैंने आठ दस गुजिया डाल दी है और थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा, ज़्यादा डालेंगे ना तो गाइस अच्छे से सिक जाती है, बबल्स भी नहीं आते हैं। तो जितना हो सके आप दस बारह गुजिया भी आप डाल सकते हैं। तो साथ में आप पकाएंगे ना तो इससे ना बबल्स नहीं आएंगे गुजिया में। ये देखिए, इस तरीके का गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए तो आप निकाल लीजिए। ये देखिए, सुनहरा कलर हो जाए तो, तो बहुत ज़्यादा वाइट भी नहीं रखिएगा। ये देखिए, इस तरीके का कलर आ जाए तो आप निकाल लीजिए। तो इससे ना आपकी गुजिया जल्दी से ख़राब नहीं होगी। वैसे भी मैंने मसाले सारे भून के डाले हैं, आप महीना भर भी रखेंगे ना तो गुजिया ख़राब नहीं होगी। तो वीडियो ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।